अस्सलाम guys, welcome back to another YouTube video. आज एक नया कंट्री हम आपके लिए लेकर आए। आपको टाइटल से अंदाज़ा हो गया होगा, आज हम Netherlands हॉलैंड की बात करने जा रहे हैं। आ, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स किस तरह आ सकते हैं, कौन कौन से कोर्सेज हैं, टाइम लाइन्स क्या हैं, कोई फैक्ट्स हैं, ठीक है, तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे। If you are new to this channel please subscribe का बटन दबा दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, because we'll be starting more more countries, ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज़ को हम लोग स्टार्ट करेंगे, because आजकल जो पाकिस्तान के हालात हैं उसमें जो भी स्टूडेंट्स पाकिस्तान से कोशिश करना चाह रहे हैं बाहर पढ़ने की, तो उनके लिए ऑप्शंस अवेलेबल हैं। So let's start by Netherlands में किस तरीके से पढ़ा जा सकता है। देखो, नॉर्मली दो इनटेक्स हैं और मेजर uh, इनटेक जो होता है वो ऑटम ही होता है। तो if you are working, आज हम बात कर रहे हैं, अभी टाइम है अगस्त का, तो नेक्स्ट सितंबर में जो इंटेक है उसका स्टार्ट हो जाएगा एडमिशन Process जनवरी से, दिसंबर जनवरी से स्टार्ट हो जाते हैं। वेयर एज दिसंबर जनवरी से कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी अपना एडमिशन का Process स्टार्ट कर देती हैं, which is obviously expensive. तकरीबन चार हज़ार यूरो से लेके बीस हज़ार यूरो तक फ़ीस होती है। So if you can afford you can go to Netherlands and start your educational process. Whereas जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनकी फ़ीस इतनी नहीं होती, दो सौ यूरो से लेके हज़ार दो हज़ार यूरोज़ तक फ़ीस होती है, और उसके अंदर तालीम हासिल करने के लिए आपको डिफरेंट Scholarships भी ऑफ़र की जाती हैं। ट्यूशन फ़ी मैंने आपको बता दी है। काम का यहाँ पे नॉर्मली यूरोप के अंदर सबसे जो मुझे फ़ील होता है कि कम काम <laughs> जो करने के लिए आपको परमिशन मिलती है वो मिलती है Netherlands में। सोलह घंटे आप काम कर सकते हैं। यहाँ पे Jobs होती हैं, ठीक है, अंग्रेज़ी बोली जाती है, Jobs होती हैं। आ, क्या यहाँ पे एजुकेशन जो है वो सिर्फ डच लैंग्वेज में है, डच लैंग्वेज बोली जाती है Netherlands में? तो नहीं, इंग्लिश टॉट कोर्सेज भी होते हैं, बैचलर कोर्सेज भी हैं, मास्टर्स भी हैं, पीएचडी करने के लिए भी आप आ सकते हैं। सबसे बड़ा जो मेजर कंसर्न है, क्या यहाँ पे IELTS Required होता है? देखो, IELTS के लिए सबसे बेहतरीन ये होता है कि आप IELTS कर लो, <laughs> ठीक है, इसमें मत घूमो कि भाई IELTS करना चाहिए, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट के ऊपर जाना चाहिए। बेहतर है IELTS निपटा दो, छः साढ़े छः बैंड ले लोगे, काम हो जाएगा। और अब जब इतनी फ़ीस लगा के जा रहे हो, सारा Process कर रहे हो, तो IELTS कर लेना बेहतर है। Application Fee इतनी इसकी कितनी होती है? देखो, Application Fee रेंजेस फ्रॉम पचास से सौ यूरो आपका लगता है फ़ीस को हटा के, ठीक है। और इसके अंदर सबसे मेन कंसर्न जो आता है वो स्टूडेंट्स का आता है बैंक स्टेटमेंट का। देखो, जो कंट्रीज़ आपको फ़ीस के ऊपर एडमिशन दे रही होती है ना, फॉर एग्जांपल किसी यूनिवर्सिटी की चार हज़ार पाँच हज़ार यूरो फ़ीस है, फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी की fees is going to be bit different, ठीक है। ऐसा नहीं है सब यूनिवर्सिटीज़ का एक ही फ़ीस होगी। सो यूनिवर्सिटी की जो फ़ीस होती है वो रेंज करती है। देखो, as far as you have that amount, for example पाँच हज़ार यूरो आपके पास मौजूद है, तो आपका महीने का ख़र्चा आपने निकाल लेना एक साल का कितना होगा। मैं आपको एक समझा देता हूँ। अगर आप Netherlands में पढ़ने के लिए जा रहे हो फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल दे देता हूँ, रॉटरडैम। रॉटरडैम का आपने देखना है कि महीने का एक्सपेंस कितना है, आठ सौ है, हज़ार है, चलो हज़ार की बात कर लेते हैं। अगर हज़ार यूरो आपका एक्सपेंस है तो आपके पास एक साल के पैसे होने चाहिए, ठीक है। एक साल के पैसे कितने हो गए, बारह हज़ार यूरो। तो बारह हज़ार यूरो आपकी बैंक स्टेटमेंट हो गई और इसके अलावा फ़ीस के पैसे आपके पास होने चाहिए, ठीक है। सो फीस आपकी दो हज़ार है, चार हज़ार है, छः हज़ार है, सेमेस्टर में पे करनी है या आपने बाई एनुअली पे करनी है, यानी कि साल में दो सेमेस्टर दो फीस, दो दफ़ा फ़ीस करनी पे करनी है, तो वो आपने वो पैसे आपके पास आ, होने चाहिए। कुछ आ, जो मशहूर यूनिवर्सिटीज़ हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ एम्स्टर्डम है, यूनिवर्सिटी ऑफ रॉटरडैम है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम बात कर लेते हैं डेल्फ यूनिवर्सिटी की, तो इसकी बाईस सौ यूरो से लेके दस हज़ार यूरो तक फ़ीस है, डिफरेंट कोर्सेज़ की डिफरेंट फ़ीस है। फिर इसके बाद बात कर लेते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ एम्स्टर्डम की। एम्स्टर्डम की जो फ़ीस है वो बाईस सौ यूरो से लेके बारह हज़ार छः सौ यूरो तक है, ठीक है। आ, इसके बाद लेइडन यूनिवर्सिटी की बात कर लेते हैं, बाईस सौ से लेके बारह हज़ार छः सौ यूनिवर्सिटीज़ हैं। इसके बाद एरास्मस यूनिवर्सिटी जो रॉटरडैम में है, इसकी बाईस सौ से लेके बारह हज़ार छः सौ यूरो फीस है। तो द फीस डिपेंड्स कि आप कौन से कोर्स में जा रहे हो। These are the few university. इसके अलावा बेतहाशा यूनिवर्सिटीज़ हैं, बेतहाशा Scholarships आपको Netherlands में दी जाती है। कौन कौन आ सकता है, जिस तरीके से मैंने बताया कि भाई बैचलर वाला आ सकता है, ठीक है, लेकिन आपने Requirements देखनी है, ठीक है। और अगर आप मास्टर्स करने जा रहे हो तो मास्टर्स वाला भी आ सकता है, पीएचडी करने जा रहे हो तो पीएचडी वाला भी आ सकता है। नॉर्मली कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको एडमिशन अप्लाई करते हुए चाहिए होते हैं, तो रिज्यूमे चाहिए होता है। मेक श्योर कि रिज्यूमे आपका यूरो पास के ऊपर हो, ठीक है। एसओपी आपके पास होना चाहिए, जिसको स्टेटमेंट ऑफ पर्पस बोलते हैं कि भाई आपका पर्पस क्या है वहाँ जाके पढ़ने का। Letter of recommendations from your previous educational institutes होने चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने बैचलर्स किया हुआ है, ठीक है, और आप मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास जो बैचलर जहाँ से किया है वहाँ की किसी यूनिवर्सिटी प्रोफेसर से ले लेना। अगर आपने इंटर किया हुआ है, एफए किया हुआ है, एफएससी किया हुआ है तो अपने कॉलेज से ले लेना, सही है। बेतहाशा पाकिस्तानी स्टूडेंट्स एमबीबीएस के लिए जाते हैं और एमबीबीएस के बारे में इंशाल्लाह I make another video कि आप किस तरीके से जा सकते हैं, क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें कॉल्स का समझ में आ गया, दो कॉल्स खुलेंगी Netherlands में, एक जो एडमिशन स्टार्ट होते हैं। अगर आप जनवरी के लिए प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की तरफ जाना चाह रहे हो तो सबसे बेस्ट ये कि you should gear up and start your document preparation right now. आप स्टार्ट कर दो अभी से, सितंबर से प्रॉब्ली एडमिशन्स खुलना शुरू हो जाएंगे। वेयर एज अगर आप लॉन्ग टर्म सोच रहे हो, मतलब long from the autumn two thousand twenty five की अगर आप बात कर रहे हो तो फिर अक्टूबर नवंबर तक आपके पास टाइम है, नवंबर से एडमिशन्स खुलना शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले आपके पास अगेन एडमिशन ढूंढना है, कहाँ जाना है, कितना पढ़ना है, कितना अफोर्ड कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आपने देखनी है। पासपोर्ट आपके पास रेडी होना चाहिए, ठीक है, और उसके अंदर वैलिडिटी एक साल की कम अज़ कम होनी चाहिए, ठीक है। यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे जाना है। यूनिवर्सिटी, अब आप मुझसे पूछते हो यूनिवर्सिटी कहाँ से, भाई गूगल पे लिखो ना, ठीक है, गूगल पे लिखो, यूनिवर्सिटी सर्च करो और थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी ऑब्वियसली, अगर पैसे बचाने खुद से करो Process, मुश्किल नहीं है, ठीक है, मुश्किल नहीं है, खुद से Process करो, बिल्कुल किया जा सकता है। उसके बाद अगर फ़ीस है तो you need to pay the fee and we'll proceed, ठीक है, आप बिल्कुल प्रोसीड कर सकते हो वंस the fees, क्योंकि सबसे पहले आप एडमिशन अप्लाई करोगे। अच्छा, अक्सर स्टूडेंट्स ये भी मुझसे पूछ रहे होते हैं, सर क्या एडमिशन अप्लाई कर दिया जवाब नहीं आ रहा, तो इसका मतलब जवाब नहीं आ रहा तो दूसरी जगह एडमिशन अप्लाई करो, तीसरी जगह अप्लाई करो। जब तीसरी जगह तक अप्लाई कर दोगे तो हो सकता है पहली यूनिवर्सिटी से ऑफर आ जाए या जवाब आ जाए। Normally the universities do take up to दो दिन के अंदर भी एडमिशन आते हैं और कहीं तीन महीने भी लग जाते हैं, तो प्लान अकॉर्डिंगली, ठीक है। एक साथ एक वो बोलते हैं ना कि यार don't put all the eggs in one basket, ठीक है, तो डिवाइड करते रहो, रिस्क इसके अंदर इन्वॉल्व करो और कोशिश ये करो कि दो से तीन जगहों पे अपना Process करो। Apart from that once admission secure हो गया, अगर फीस की रिक्वायरमेंट है तो फीस पे करो और फीस पे करने के बाद जो है अपना वीज़ा प्रिपरेशन की uh, कहानी जो है उसको स्टार्ट कर दो। नॉर्मली स्टूडेंट वीज़ा मैंने आपको बताया तकरीबन चौदह से बीस हज़ार रुपये की इसकी कॉस्ट आती है। अक्सर लोग हमसे सवाल करते हैं कि भाई PR का क्या सीन है। देखो PR पाँच साल रहना पड़ेगा स्टूडेंट को, कुछ केसेस में चार साल में भी हो जाता है, लेकिन मेजॉरिटी आपने जहन में पाँच साल ही रखना है कि भाई पाँच साल के बाद you are eligible for the PR, आपको पाँच साल के बाद PR मिल जाएगी। बात कर लेते हैं भाई कि आपका महीने का अकोमोडेशन के अंदर कॉस्ट करता है तीन सौ से छः सौ यूरो, फूड आप दो सौ से तीन सौ यूरो का खाओगे, ट्रांसपोर्टेशन आप साठ यूरो से सौ यूरो की खाओगे, यूज़ करोगे, और इंटरनेट आपको बीस यूरो से तीस यूरो का पड़ेगा, हेल्थ इंश्योरेंस आपको सौ से डेढ़ सौ यूरो की पड़ेगी। तो भाई साल साल की इंश्योरेंस जो तीस हज़ार यूरो आपकी कवर कर रही हुआ करे पाकिस्तान से, तो आप वो कर लिया करो, ठीक है। बेहतर ये है कि अक्सर जो इसके अंदर फैक्ट्स आते हैं हमारे पास कि क्या भाई पढ़ाई free है, तो देखो पढ़ाई free नहीं है, आ, एक तरीके से free भी है because scholarships मिल जाती हैं, तो there are likely quite a lot of chances that you can apply for the scholarship, तो the option is there. IELTS के बारे में अक्सर सवाल आता है, देखो IELTS is not that important, ठीक है, लेकिन कर लो तो बेहतर है, ठीक है, प्रोफाइल बहुत स्ट्रांग हो जाती है IELTS करने से। और अक्सर हमसे ये भी सवाल किया जाता है कि भाई क्या हमें काम शाम करना अलाउड है Netherlands में? बिल्कुल, मैंने जैसा बताया सोलह घंटे आप काम कर सकते हो। So guys, uh, this was some of the basic uh, information that I wanted to share. अगर आप Netherlands का Process ए आई नेक्सस के थ्रू करना चाह रहे हैं, बिकॉज हमने एड ग्रांट का नाम चेंज कर दिया है और ए आई नेक्सस कर दिया है। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का, मुझे पता है आप लोग कितनी फिक्र करते हैं हमारे लिए। So guys, if you are interested in doing your case through us तो लेट मी नो, ठीक है। इनबॉक्स कर दीजिएगा, डिटेल नीचे आ रही है ए आई नेक्सस की, इंस्टाग्राम पे रब्ता कर लें, फेसबुक पे कर लें, व्हाट्सएप नंबर भी आ रहा है, ठीक है, तो उस पर भी आप रब्ता कर सकते हैं। गाइस बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का, अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चाओ।